जय श्री कृष्ण दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी भक्तों का vrat tyohar upay चैनल में। दोस्तों, हिंदू धर्म में पूजा पाठ को बहुत ज़्यादा महत्व दिया जाता है। देवी देवताओं की पूजा के लिए उनकी मूर्तियों की स्थापना की जाती है। शास्त्रों में भी मूर्ति की पूजा के लिए कई प्रकार की सावधानियां बताई गई हैं। घर हो या मंदिर, मूर्ति पूजा में कई तरह के नियमों का पालन करना जरूरी होता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार कुछ देवी देवताओं की प्रतिमा घर में स्थापित नहीं करनी चाहिए। हम अनजाने में कुछ ऐसी मूर्तियों को अपने मंदिर में स्थापित कर देते हैं जिनकी पूजा करना निषेध होता है। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी उन मूर्तियों के बारे में, उन देवी देवताओं के बारे में जिनको आप अपने घर के मंदिर में बिल्कुल भी स्थापित ना करें। ऐसा अगर आप करते हैं तो आपको बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। वीडियो को आगे बढ़ाएंगे दोस्तों, लेकिन उससे पहले आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आइए जानते हैं कौन से हैं वो देवी देवता जिनकी मूर्ति पूजा आपको अपने घर में नहीं करनी चाहिए। सबसे पहले है माता काली। शास्त्रों में माता काली को भगवती का रुद्र रूप माना गया है। दानवों के आतंक को शांत करने के लिए माता ने रुद्र रूप लिया था। जब माँ काली के क्रोध को भगवान शिव ने शांत किया था, उसके बाद से ही मंदिरों में माता काली की पूजा की जाती है। लेकिन ये पूजा सिर्फ मंदिर में होती है। माता काली की मूर्ति को अपने घर के मंदिर में स्थापित नहीं करना चाहिए। दूसरे देवता हैं बाबा भैरवनाथ। भैरव बाबा की मूर्ति भी घर में नहीं लगानी चाहिए। धार्मिक ग्रंथों के मुताबिक भैरव देव भगवान शिव के क्रोध से उत्पन्न हुए थे। यही वजह है कि भैरव देव की मूर्ति की पूजा घर में नहीं करनी चाहिए। ऐसा करने से घर में कलह का वातावरण बना रहता है, घर की सारी सुख शांति नष्ट हो जाती है। तीसरे देव हैं शनि देव। वैसे तो शनि देव की विधिवत पूजा से नुकसान नहीं होता है, लेकिन शास्त्रों के अनुसार घर में शनि देव की मूर्ति स्थापित बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। इसके अलावा ये भी कहा जाता है कि शनि देव की पूजा करते समय उनकी आंखों में नहीं देखना चाहिए। ऐसा करने से आपको भारी नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, ये थे वो देवी देवता जिनकी मूर्ति पूजा आपको अपने घर में बिल्कुल भी नहीं करनी है, ना ही इनकी मूर्तियों को अपने घर के मंदिर में स्थापित करना है। मैं आशा करती हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। साथ ही अपना फीडबैक आप मेरे साथ जरूर शेयर करेंगे और वीडियो से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आने पर उसे लाइक ज़रूर करें, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर भी करें और देखते रहिए vrat tyohar upay चैनल। जय श्री कृष्ण।